नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं Bihar JHARKHAND का पहला लाइव टीवी ऐप वाला न्यूज चैनल NEWSONE11। आपको हम आज और इस वीडियो में बताएंगे Bihar और JHARKHAND के साथ साथ जो देश में छठे चरण के मतदान होने वाले हैं, जिसके लिए कल यानी कि 12 मई को वोटिंग होगी, उसके बारे में तमाम अपडेट्स हम आपके लिए निकाल कर लाए हैं, तमाम बातें बताएंगे, तो आप बने रहे इस वीडियो में। हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे। सबसे पहले तो आपको बता दें कि Loksabha chunav 2019 में छठे चरण के लिए 12 मई को वोटिंग होगी और इस चरण में 7 राज्यों की 59 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। आपको बता दें कि कुल नौ सौ उन्यासी उम्मीदवारों के भाग्य के फैसले को कुल 10 करोड़ 16 लाख मतदाता तय करेंगे। Bihar की अगर बात करें तो Bihar में छठे चरण के मतदान के लिए जो वोटिंग होनी है, छठे चरण की जो वोटिंग होनी है वो वाल्मीकि नगर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, वैशाली, गोपालगंज, सिवान और महाराजगंज, ये 8 सीटें हैं जहां पर 12 मई को वोट डाले जाएंगे। इसी चरण में हम आपको बता दें कि कुल 127 प्रत्याशी हैं जिनके भाग्य का फैसला कल यानी कि 12 मई को ईवीएम में कैद हो जाएगा। Bihar chunav aayog के अनुसार छठे चरण में कुल 127 उम्मीदवार हैं। सबसे अधिक जो उम्मीदवार है वो पूर्वी चंपारण में है और इसके साथ साथ वैशाली में कुल 22-22 उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। आपको बता दें कि पश्चिम चंपारण की बात करें तो यहां 9 उम्मीदवार चुनावी मैदान में है और छठे चरण में कुल यहां पर जो Bihar में बात कर रहे हैं हम 8 सीटों पर, यहां पर 1.38 करोड़ लगभग मतलब 1.5 करोड़ के आसपास मतदाता हैं, जिनमें अगर बात करें पुरुषों की तो यह संख्या 73,60,000 के तकरीबन बताई जा रही है। वहीं अगर महिला मतदाताओं की संख्या की बात करें तो ये 64 लाख लगभग 65 लाख यहां बताया जा रहा है, जबकि 13,973 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इन जो 8 सीटों पर जो मतदान होने हैं वो वहां के लिए। अगर बात करें जो chunav aayog ने जिस तरीके से बताया है कि कहीं शाम 6 बजे तक वोटिंग होगी तो कहीं शाम के 4 बजे तक ही वोट डाले जाएंगे। वो कौन-कौन सी जगह होगी जहां शाम 4 बजे तक वोट डाले जाएंगे वो हम आपको बताएंगे। और पहले आपको बता दें कि पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, गोपालगंज, सिवान और इसके साथ साथ आपको बता दें कि जो भी गोपालगंज या फिर ये जो हम नाम बता रहे हैं पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, गोपालगंज, सिवान, यहां पर सुबह 7 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक मत का प्रयोग लोग कर पाएंगे। वहीं वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र के वाल्मीकि नगर और रामनगर विधानसभा में सुबह 7 बजे से शाम के 4 बजे तक ही वोटिंग होगी। इसके साथ साथ आपको हम बता दें कि वैशाली लोकसभा क्षेत्र के मीनापुर, पारू और साहेबगंज विधानसभा क्षेत्र में भी सुबह 7 बजे से शाम के 4 बजे तक मतदान संपन्न हो जाएगा। वाल्मीकि नगर और वैशाली के अन्य विधानसभा क्षेत्र जो हैं, इन जो क्षेत्रों को छोड़कर हैं, वहां शाम के 7 बजे तक वोटिंग डाली जाएगी।
अब जरा उम्मीदवारों की भी चर्चा कर लेते हैं कि किन उम्मीदवारों में के बीच मुकाबला बताया जा रहा है। हालांकि BIHAR में एक तरफ महागठबंधन है तो दूसरी तरफ एनडीए है, इन्हीं दोनों बड़े जो गठबंधन है इन्हीं में मुकाबला बताया जा रहा है। वैशाली इन आठ सीटों में सबसे हॉट सीट बताई जा रही है, जहां से राजद के कद्दावर नेता रघुवंश प्रसाद सिंह चुनावी मैदान में है और उनके खिलाफ उम्मीदवार हैं लोजपा की वीणा देवी। इन दोनों में मुकाबला यहां पर बताया जा रहा है। हालांकि आपको हमने पहले भी बताया है कि जो कल तक राजद के लिए बैड एलिमेंट थे यानी कि अनंत सिंह, वो वैशाली लोकसभा सीट के लिए चुनाव प्रचार भी कर रहे थे, उन्होंने रोड शो भी किया और रघुवंश प्रसाद सिंह के लिए वोट भी मांगे। आपको हम पश्चिम चंपारण की बात करें तो यहां पे भाजपा के जो अभी निर्तमान जो सांसद हैं संजय जायसवाल वो हैं और रालोसपा से ब्रजेश कुशवाहा के बीच लड़ाई बताई जा रही है। वहीं शिवहर की बात करें तो भाजपा की मौजूदा सांसद रमा देवी चुनावी मैदान में है और राजद के फैसल अली से उनका मुकाबला बताया जा रहा है। महाराजगंज की भी हम बात कर लेते हैं। महाराजगंज में राजद के रणधीर सिंह को भाजपा प्रत्याशी और मौजूदा सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल टक्कर दे रहे हैं। इन दोनों के बीच कड़ा मुकाबला बताया जा रहा है। अगर बात वाल्मीकि नगर लोकसभा सीट की करें तो जदयू की तरफ से यहां पर वैद्यनाथ महतो चुनावी मैदान में है, वहीं कांग्रेस के शाश्वत केदार के बीच यहां पर मुकाबला बताया जा रहा है। बात अगर पूर्वी चंपारण की कर ले तो भाजपा से केंद्रीय मंत्री राधामोहन सिंह जो कृषि केंद्रीय मंत्री हैं वो चुनावी मैदान में है और अगर बात रालोसपा से यानी कि महागठबंधन से कर ले तो आकाश सिंह उनके सामने हैं, जो कि अखिलेश सिंह कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं, उनके बेटे हैं। गोपालगंज की अगर हम बात कर ले तो जदयू के डॉक्टर आलोक कुमार सुमन है, वहीं राजद के सुरेंद्र राम के बीच में लड़ाई बात बताई जा रही है। सिवान की बात कर ले तो जदयू की कविता सिंह है और राजद की प्रत्याशी हीना शाहब, यहां पर शहाब, वो दोनों के बीच यहां पर कड़ा मुकाबला बताया जा रहा है। चलिए जरा JHARKHAND में भी चलते हैं, वहां पे भी कल यानी कि 12 मई को चार सीटों पर वोट डाले जाएंगे। JHARKHAND की जो चार सीटें हैं उनमें सिंहभूम, यहां पर बता दें जमशेदपुर, धनबाद और गिरिडीह, ये चार सीटें हैं जहां पर 12 मई को वोटिंग होगी। अगर प्रत्याशियों की बात करें तो गिरिडीह में 15 प्रत्याशी हैं, वहीं अगर धनबाद की बात कर ले तो 20 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। बात अगर जमशेदपुर की करें तो 23 प्रत्याशी यहां पर चुनावी मैदान में हैं और सिंहभूम से आपको हम बता दें कि 9 प्रत्याशी अपने भाग्य को आजमा रहे हैं। इन चारों सीटों पर जो मुकाबला है वो भाजपा यानी कि एनडीए और दूसरी तरफ महागठबंधन से है। और ये जो चारों सीटें हैं इससे पहले यानी कि 2014 में भाजपा के पक्ष में आई थी, भाजपा के उम्मीदवारों ने यहां से जीत दर्ज की थी। इन इस बार जो मुकाबले के बीच में हम आपको बता दें कि सिंहभूम में अगर बात करें तो यहां पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मण गिलुआ हैं और कांग्रेस की गीता कोड़ा के बीच में मुकाबला बताया जा रहा है। वहीं जमशेदपुर की बात कर ले तो भाजपा के विद्युत वरण महतो हैं और इनका मुकाबला झामुमो के चंपई सोरेन से है।
तो इस तरीके से वहीं अगर धनबाद की बात कर ले तो भाजपा के पीएन सिंह हैं और कांग्रेस के कीर्ति आजाद हैं, जो कि इससे पहले दरभंगा से भाजपा के सांसद थे। भाजपा ने उन्हें निष्कासित किया, उसके बाद कांग्रेस में गए और अब धनबाद से कांग्रेस के प्रत्याशी हैं कीर्ति आजाद। वहीं गिरिडीह की बात करें तो आयुषी के यहां पर, माफ कीजिएगा, आजसू के यहां पर चंद्रप्रकाश चौधरी हैं और झामुमो के यहां पर जगन्नाथ महतो चुनावी मैदान में है। अब बात जरा पूरे देश की कर लेते हैं, जहां हमने आपको पहले ही बताया था कि जो वोटिंग है वो सात राज्यों में चल रही थी। तो हमने दो राज्यों Bihar और JHARKHAND की बातें बताई, बात बाकी और पांच राज्यों की भी बात थोड़ी सी कर लेते हैं कि कहां किस प्रकार से वोटिंग होगी। तो इस तरीके से आपको हम बता दें कि जो ये छठे चरण का मतदान चल रहा है, इसमें त्रिपुरा की एक सीट पर जो पश्चिमी है वहां पर पुनर्मतदान कराया जाएगा। हालांकि आपको बता दें कि उनतीस विधानसभा क्षेत्रों में एक सौ अड़सठ मतदान केंद्रों पर ग्यारह अप्रैल को वोटिंग हुई थी, लेकिन यहां पर मतदान रद्द हुआ था और यहां पर फिर से मतदान कराने की बात कही जा रही है। चलिए जरा आप जान लेते हैं कि आखिर किन राज्यों, कौन से वो सात राज्य हैं जहां पर कल यानी कि बारह मई को छठे चरण के लिए मतदान होंगे। इन <clears throat> जो सात राज्य हैं उनमें यूपी, एमपी, दिल्ली, हरियाणा, Bihar, JHARKHAND के बारे में हमने आपको तमाम जानकारियां दी। Bihar, JHARKHAND भी शामिल है और पश्चिम बंगाल, ये सात राज्य हैं जो शामिल है। इनमें से यूपी की चौदह सीटों पर कल वोट डाले जाएंगे। आपको बता दें कि एमपी की आठ सीटों पर, हरियाणा की दस सीटों पर, दिल्ली की सभी सात सीटों पर बारह मई को ही वोटिंग होगी। JHARKHAND की चार सीटें हैं और Bihar की आठ सीटें शामिल हैं। इस पर अपने मत का लोग प्रयोग करेंगे और जो तमाम उम्मीदवार हैं उनके भाग्यों का फैसला कल यानी कि बारह मई को ईवीएम में कैद हो जाएगा। छठे चरण के लिए जो वोटिंग होगी उसमें आपको बता दें कि लगभग एक दशमलव एक तीन लाख मतदान केंद्र बनाए गए हैं और इस चरण में जहां कुल मतदाताओं की संख्या दस दशमलव एक छह एक छह करोड़ है, वहीं अगर पुरुष मतदाताओं की बात कर ले तो पांच दशमलव चार दो करोड़ पुरुष हैं और महिलाओं की बात कर ले जो मतदाता हैं वो चार दशमलव यहां पर सात चार करोड़ हैं। वहीं अगर थर्ड जेंडर की बात कर ले तो तीन हजार तीन सौ सात थर्ड जेंडर हैं जो अपने मत का प्रयोग करेंगे। इस चरण में भाग्य आजमा रहे हैं उम्मीदवारों की जो संख्या है वो हमने आपको पहले बताया कि नौ सौ उन्यासी उम्मीदवार हैं जो अपने किस्मत को आजमा रहे हैं। अगर अगर बात कर लें तो इसमें सबसे ज्यादा जो कैंडिडेट हैं वो बीजेपी के हैं, जिसमें चौवन कैंडिडेट बीजेपी ने उतारे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर बीएसपी है जिसने उनचास कैंडिडेट उतारे हैं। इसके अलावा कांग्रेस के छियालीस कैंडिडेटों के फैसले कल होंगे। उसके बाद शिवसेना की बात करें तो सोलह कैंडिडेट हैं। आम आदमी पार्टी की बात करें तो बारह कैंडिडेट चुनावी मैदान में है। तृणमूल कांग्रेस की बात कर ले तो दस कैंडिडेट चुनावी मैदान में है। वहीं सीपीआई के साथ सीपीएम के 6 उम्मीदवार हैं और आईएनएलडी के 10 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। इसके अलावा निर्दलीय प्रत्याशी भी अपने भाग्य आजमा रहे हैं। तो ये बात रही पूरे जो छठे चरण का मतदान होगा, कहां किस तरीके से होगी, जो सातवें चरण में आ, किस तरीके से होगी हम आपको वो ही बताएंगे। लेकिन छठे चरण के लिए हमने आपको बताया कि क्या, कैसे और कहां मतदान होंगे, कितने लोग हैं, क्या कुछ होने वाला है, किस तरीके से तैयारियां हैं, कौन से दल किस पर भारी पड़ रहे हैं और कौन से उम्मीदवार किस उम्मीदवार पर भारी पड़ रहा है या किसके बीच में किसके बीच में मुकाबला है। तो ये रही बात छठे चरण की वोटिंग के लिए और उसकी तैयारियों के लिए। आप बन रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे NEWSONE11, क्योंकि खबरों से अपडेट हम आपको कराते हैं और BIHAR JHARKHAND के साथ साथ देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारी वेबसाइट news one eleven dot com पर भी क्लिक कर सकते हैं और आप हमारे सीधे बुलेटिन्स और प्रोग्राम्स को देखने के लिए हमारे लाइव टीवी ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप हमें यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।